तो पिछले क्लास में हम लोग बारह का पहाड़ा याद किए थे और आज याद करेंगे तेरह का पहाड़ा यानी thirteen ka table. तो चलिए इसको एक बार पढ़ लेते हैं। तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौका बावन, तेरह पंचे पैंसठ, तेरह छक्के अठहत्तर, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अट्ठे एक सौ चार, तेरह नमा एक सौ सत्रह और तेरह दाहें एक सौ तीस। ये आप अच्छी तरह से याद कर लें, ठीक है। और जब आप ये याद करेंगे तो एक बार पिछला यानी ट्वेल्व का, इलेवन का, टेन का सारे को एक बार रिवाइज कर ले, जिससे आपको और अच्छी तरह से याद हो जाए। अच्छी तरह से अगर आपको याद होगा तो डिवाइड बनाने में काफी आसान होगा, ठीक है। तो चलिए इसको एक बार हम लोग अंग्रेजी में पढ़ लेते हैं। thirteen वन जा thirteen, thirteen टू जा ट्वेंटी सिक्स, thirteen थ्री जा थर्टी नाइन, thirteen फोर जा फिफ्टी टू, thirteen फाइव जा सिक्सटी फाइव, thirteen सिक्स जा सेवेंटी एट, thirteen सेवन जा नाइन्टी वन और thirteen एट जा one hundred four, thirteen nine जा one hundred seventeen, thirteen ten जा वन हंड्रेड थर्टी। ये आप अच्छी तरह से याद कर लें। जब हम लोग डिवाइड सीखेंगे या बनाना शुरू करेंगे तो वहां पे अगर ये पैंसठ यानी सिक्सटी फाइव रहे तो हमें याद रहेगा thirteen फाइव जा सिक्सटी फाइव यानी पैंसठ होता है, तब आसानी से हम लोग उसको सॉल्व करेंगे। जब ये पहाड़ा न याद होगा तो बनाने में काफी परेशानी यानी कठिनाई होगी। तो ये आप रोज एक टेबल याद करते ही रहें और न्यू टेबल जैसे याद करेंगे, जैसे आज हमारा नया टेबल है thirteen का, तो पिछला टेबल भी एक बार रिवाइज करेंगे, ट्वेल्व का भी रिवाइज करेंगे, इलेवन, टेन और पिछला सारे को एक बार रिवाइज करेंगे, जिससे हमें और आगे परेशानी नहीं बढ़ेगी और डिवाइड सीखने में काफी मजा आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching video.